Hello my dear students, I sanjay welcome you once again in this channel and in this lecture we will understand very important topic of our ancient history that is discovery of fire. जी हाई students, इस वेडियो में हम समझने वाले हैं, वो बहुत जादा interesting topic जिसकी आप सभी को तलाश होती है कि आखिर इस वर्ल्ड में इस दुनिया में fire की discovery कैसे हुई, जो आग आज हमारे लिए इतनी सारी उपयोगी है, वो कैसे उसको find out किया गया, कैसे उसकी खोज की गई तो चलिए, शुरू करते हैं, fire was the most significant discovery of early humans, students जो प्राचीन काल के जो मानव थे, उनके लिए सबसे महतपूर्ण discoveries में से एक थी, fire discovery of fire, आखिकोज सबसे ज़्यादा महतपूर्ण थी, क्यों थी, क्योंकि इसके बाद बहुत सारे उनको relief मिले, बहुत सारे comfort मिले, like अब उनको ठं है, वो मांस मिल जाएगा, fire was discovered by accident, और देखिए, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे research हुई होगी, या फिर बहुत सादा इन लोगोंने teamwork किया होगा, तब जाकर इसकी खोज हुई है, तब जाकर इसको discover किया गया है, नहीं, ये accident था, आचानक से क्या हुआ, कि आपको पता है कि weapons ब बनाने के लिए, जो early humans थे, वो two rocks को rub करते थे, एक दूसरे पर रगड़ा करते थे, तो इसी दोरान क्या हुआ, कि जो कुछ sparking हुई, और वो जाकर जो सूखी हुई dry leaves थी, उन पर जाकर गिर गई, और वो देखते हैं, कि उन पत्तियों में, उन लीप्स में आग लग जात है, तो वो आग जब बढ़ जाती है, उनके लिए तो भाई strange था कि आखर ये है क्या, गरम गरम लगतो रहा है, जैसे कि कोई animal है, अगर कोई animal वहाँ पर बैठा हुआ है, और साइड में आप वहाँ पर fire लगा दो, तो क्या करेगा, वो animal वहाँ से डर के भागेगा, तो ऐस ही, early human के साथ हुआ, वो वहाँ से भाग गए, और वहाँ चुपकर वो देखने लगे कि आखर ये कब तक burnt out होती है, ये कब तक burnt out होती है, ये जब तक कि पूरी नहीं जली, वो लोग वहाँ नहीं गए, और जैसे ही जली, तो वो जाकर देखते हैं, कि उन्हें बहुत सारे changes देखने को मिल रहे थे, क्या changes देखने को मिल रहे थे, जो reason था, वो पूरा गर्म हो चुका था, तो उनको, मतलब वहाँ पे night में, उन्हें थोड़ा था comfort मिल रहा था, then, वो अब night में उन्हें light मिल रही थी, तो इस तरह से हम कह सकते हैं, कि जो discovery of fire थी, वो काफी ज़ाद significant थी, early human के लिए, gradually they discovered that they could use fire for various purposes, the fire could give them light in the night, keep them warm and also be used to cook food, student, जैसे मैंने आपको बताया था, कि वो night में उन्हें light मिलने लगी थी, और वो उनको warm रखती थी, गर्म रखती थी, जो हमारे wild animals थे, उनसे उनको थोड़ा सा defense मिलता था, more significant than the discovery of fire was how the early human learned to control fire and use it to their advantage, students, आपने देखा कि किस तरह से ये बहुत ज़ादा important है कि वो उनके लिए कितने ज़ादा advantage हुए fire के और वो control कर सकते थे, ऐसा नहीं था कि अब बहुत ज़ादा आग लागे चले जाते थे, control करना थो उनको आता नहीं था, तो control करने से ज़ादा important है कि उनको advantage कितने हुए थे, So my dear students, here we are going to stop this lecture. I hope you have understood very well this topic and if you like this topic, press the like button and don't forget to subscribe this channel. Thanks for watching this video.